हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है आबिद एके and वेलकम टू टेक्सोर तो अगर यहाँ पर आपके फोन में कैमरा वर्क नहीं कर रहा है, काम नहीं कर रहा है तो यहाँ पर मैं आपको solution बताऊंगा, जिससे आपकी problem solve हो जाएगी तो आपको video को बिलकुल ध्यान से देखना है और skip नहीं करना है तो सबसे पहले आपको अपने phone की settings में चले जाना है यहाँ पर setting में क्लिक कर लेना है और उसके बाद यहाँ से आप अपने phone की application management में चले जाएए यहाँ पर app management में चले जाएए उसके बाद app list में आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ से आपको अपने camera की application को यहाँ से क्लिक करके open कर लेना है यहां से सबसे पहले आप एक बार फो स्टॉप पे क्लिक कर दीजिए उसके बाद यहां पर पर्मीशन पर आपको क्लिक करना होगा और उसके बाद यहां पर आपको एक एक करके सारी पर्मीशन आउन करके आफ करनी होगी या अगर off होगी तो उसको off करके वापस से on कर दीजिए इस तरीके से आपको सारी application, permission को एक एक बार on off करके देख लेना है और सारी on कर देनी है, सारी allow कर देनी है permissions तो यहाँ पर मैं सारी एक एक करके permissions को allow कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर मुझे आ जाना है back अब आपको back चले जाना है और उसके बाद आपको अपने phone को power button को दबाना है long press करना है और उसके बाद आप अपने phone को यहाँ से reboot कर लीजिए एक बार reboot करने के बाद आप अपने camera को try कर सकते हैं वो सही हुआ या फिर नहीं आप देख सकते हैं लेकिन एक बास सुन लीजिए यहाँ पर camera की दो तरीके की problem होती है एक software और एक hardware तो जो software की problem होती है वो इस तरीके से सही हो जाती है यह जो मैंने method बताया उससे सही हो जाती है लेकिन जो hardware की problem होती है यानि कि आपका camera टूड गया है या खराब हो गया है तो उसके लिए आपको service center जाना होगा और अगर आपका phone warranty में होगा तो आपको वो फमें repair करके दे देंगे आप से कोई भी charges नहीं लेंगे तो hardware की problem आपको इस तरीके से solve करनी होगी वीडियो पसंद आई हो तो tech store को subscribe कर दें अपना बहुत जारक है